जीवन का हर शन निर्णे का शन होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वाद दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनश्चय से भर जाता है निर्ने का वोक्षण युद्ध बन जाता है और मन बन जाता है युद्ध भूमी अधिकतर निर्ने हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को शान्त करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दोड़ते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद्ध से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्ने ले पाएगा वास्तव में शान्त मन से जब कोई निर्ने करता है तो अपने लिए सुखद भविष्य बनाता है किन्तु अपने मन को शान्त करने के लिए जब कोई निर्ने करता है तो वो वेक्ति भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है स्वयम विचार कीजिएगा निर्ने के एक्षण में हम सदा है किसी अन्ने के सुजहाव सूचना मंत्रना या परामर्ष को आधार बनाते हैं और हमारे भविष्य का आधार हमारे आज दिये गए निड्ने के उपर होता है तो क्या हमारा भविष्य किसी अन्ने के परामर्ष किसी अन्ने के सुजहाव का फल है क्या हमारा संपूर्ण जीवन किसी अन्ने की बुद्धी का परिणाम क्या हमने कभी विचार किया है सबका आनुभव है कि भिन भिन लोग एक ही स्थिती में भिन भिन परामश देते हैं मंदिर में खड़ा भग कहता है कि दान करना चाहिए और चोर कहता है यदि अफसर मिले तो इस मूर्थी के श्रिंगार चुराद धर्म से भरा रिदय धर्म मैं सुझाव देता है और अधर्म से भरा रिदय अधर्म का परामश देता है घर में सुझाव का स्विकार ही मनुष्य को सुख की और ले जाता है किन्तु ऐसे परामर्ष्व का स्विकार करना तभी संभव होता है जब रिदय में धर्म अर्थात किसी का सुझाव अत्वा परामर्ष्ट विकार करने से पूर तुएम अपने रिदय में धर्म को सापित करना क्या आवर्शक नहीं तुएम विचार कीजिए भविष्चे के अधार पर सब आज का निर्णे लेना चाहते हैं भविष्चे में सुख मिले भविष्चे सुरक्षे थो ऐसे निर्णे आज लेने का प्रेत्न रहता है सबका आप अपने जीवन को देखिए क्या आपके अधिकतर निर्णे के पीछे भविष्चे का विचार नहीं होता और हो भी क्यों न, अपने जीवन को सरल और सुख्मय बनाने का प्रेत्न करने का अधिकार सब का है पर भविश्य तो कोई नहीं जानता, केवल कलपना ही की जा सकती है तो जीवन के सारे महत्वपून निर्णे कलपनाओं के आधार पर ही करते हैं हम क्या निर्णे करने का कोई तीसरा मार्ग हो सकता है विचार कीजिए सारे सुखों का आधार धर्म है और वो धर्म मनुष्य के रदे में बसता है तो प्रतेक निर्णे से पूर्व स्वयम अपने रदे से ये प्रश्न वश्य पूछ लेना कि ये निर्णे स्वार्थ से जन्मा है या धर्म से क्या इतना परियाप्थ नहीं भविश्य के बदले धर्म का विचार करने से क्या भविश्य अधिक सुख पूर्ण नहीं होगा स्वयम वीच प्रश्य के दोख स्वयम अविचाँ